Morphology of Scorpion Leg Scorpions are Arachnids and they have four pairs of legs Each leg is terminating with a pair of structure which is known as class अगर हम Scorpions की Leg की Morphology की बात करें तो Scorpions क्योंके Arachnids हैं और जितने भी Arachnids हैं इनके अंदर four pairs of legs हैं ये character इनको मुम्ताज करता है insects के साथ क्योंके insects के अंदर three pairs of legs मौजूद होती हैं अब Scorpion की अगर legs के different parts को हम देखें तो इस slide के अंदर दिखाया गया है कि Scorpion की leg का वो part जो के main body के साथ यानि सफेलो thorax जिसको prosoma के साथ जो part leg का अटेच होता है इसको coxa कहा जाता है उसके बाद coxa के साथ एक छोटा सा जोड़नुमा structure है जो के trochanter कहलाता है उसके बाद फिर एक next femur है femur के बाद फिर एक और छोटा सा जोड़ की तरह का structure है इसको patella कहा जाता है उसके बाद next part tibia उसके बाद basi tarsus और उसके बाद फिर tarsus आता है अब तमाम जो legs है इसके end के उपर इसका जो terminating point है वहाँ पे एक pair होता है class का उसके बाद अगर हम scorpion की leg को गोर से देखें तो scorpion legs के उपर बहुत सारे sensory structures मौजूद होते हैं इसके अंदर CT मौजूद है इसके अंदर hair like structures मौजूद है इसके अंदर trichobodriya मौजूद है अब खास तोर पर अगर हम trichobodriya की बात करें तो ये वो structure है जो scorpion की legs के उपर मौजूद होते हैं इनका number और इनकी leg के उपर position बहुत important होती है क्यूंके ये taxonomically important character है और मुख्तलिफ species के अंदर ये character vary करता है इस character को base बना के बहुत सारे जो taxonomist हैं ये scorpions की different species को delimit करते हैं ये scorpion species को differentiate करते हैं इस slide के अंदर दिखाया गया है कि जो scorpion है उसका जो sphalothorics है sphalothorics के साथ इसकी टांगें attach होती है उसके अलावा इसका जो chalichra है chalichra ये भी sphalothorics के साथ attach होता है अगर इस chalichra को microscope के अंदर गौर से देखें तो इसके तीन major parts होते हैं इसके अंदर कीला मैनस मौजूद है with fixed finger इसके साथ साथ इसके अंदर एक moveable finger भी मौजूद है उसके लावा जो scorpion का pedipelp है इस pedipelp के अंदर coxa मौजूद है इसके अंदर femur मौजूद है इसके अंदर patella मौजूद है इसके अंदर कीला मैनस और ये इसका moveable finger मौजूद है तो जो scorpion है उसकी जो pedipelp है pedipelp का structure भी तकरीबन leg के structure से मिलता जूलता है अब हमने ये बात की कि जो scorpions है इसकी body के उपर बहुत सारे sensory structures मौजूद है उन में से बहुत सारे sensory structures इनकी legs के उपर भी मौजूद है एक important structure जिसको हम city कहते है जो के thick hair like structures है जो के इनकी legs को cover करते है ये एक important sensory structure है जो scorpions के अंदर मौजूद होता है और ये scorpion की legs के साथ साथ इसके body parts और इसकी जो pedipelp है वहाँ पर भी मौजूद होते है ये जो structures है they are highly sensitive to touch उसके बाद जो scorpions की body है इनके अंदर city के इलावा जो special structures है जो के sensory structures है वो trichobodria है trichobodria की एक खास बात ये है कि ये जिस जगा पर मौजूद होते है ये body के साथ एक specific angle बनाते है आम तोर पर ये 90 का angle बनाते है और ये जो structures है ये structures scorpions को help करते है vibrations को detect करने के लिए उसके रावा जो scorpion की body है scorpion की body के अंदर और भी बहुत सारे sensory structures मौजूद होते हैं जो इनकी legs की tips के पर मौजूद होते हैं और इनको help करते हैं मुख्तलिफ किसम की vibrations को या मुख्तलिफ किसम के जो sensory stimuli हैं उनको detect करने में